हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके घर में छोटी बच्ची है और उसके अभी पीरियड शुरू हुए हैं तो आपको ये चिंता ज़रूर सता रही होगी कि अब उसको मैं क्या खाने में स्पेशल दूं जिससे कि उसकी हेल्थ बनी रहे, उसके शरीर में खून का नुकसान जो हो रहा है उसकी भरपाई कैसे की जाए और कैसे उसका स्टेमिना बिल्डअप रखा जाए। क्योंकि आजकल की बच्चियाँ बहुत एक्टिव है, ऐसा नहीं कि आप उनमें घर में बिठा सकते हैं और घर में बिठाना भी नहीं चाहिए। तो जो बच्चे खेल कूद में एक्टिव होती हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रही होती है, तो उनका डाइट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि डाइट से ही हमें सारी एनर्जी मिलती है। तो ऐसी स्थिति में हमें बहुत स्पेसिफिक डाइट की रिक्वायरमेंट होती है। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको बच्चियों की स्पेसिफिक डाइट के बारे में डिस्कस करने जा रही हूँ कि आप उनकी डाइट में क्या एडिशन कर सकते हैं और क्या डिलीशन कर सकते हैं, जिससे कि बच्चियाँ उस डाइट को, उस खाने को अच्छे से खाए भी और उसका फ़ायदा भी उठा पाए। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो ध्यान देने योग्य है वो ये है कि जैसे ही बच्चों के पीरियड शुरू होते हैं तो उनको ब्लड लॉस होना शुरू हो जाता है और जैसे ही ब्लड लॉस शुरू होता है तो खून की कमी होने लग जाती है, जिससे कि एनीमिया जैसी खतरनाक बीमारियां हो सकती है। अगर आप डेटा देखेंगे इंडिया का तो बहुत ज़्यादा फीमेल्स हमारी एनीमिक है, 80% तक फीमेल एनीमिक होती हैं, यानी कि हीमोग्लोबिन का लेवल 10 के नीचे होता है और उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है पीरियड्स का आना। क्योंकि यदि कोई एक लेडी हर महीने ब्लीड करती है और एवरेज 150 ml के आसपास ब्लड लॉस होता है, नॉर्मली 100 ml या 80 टू 100 ml के आसपास माना जाता है, लेकिन अगर हैवी पीरियड्स होते हैं तो वो 200 ml 300 ml तक भी चला जाता है। तो अगर एवरेज आप 100 टू 120 ml भी पकड़ के चलते हैं तो आप समझेंगे कि आधा यूनिट ब्लड लॉस हो रहा है, क्योंकि एक यूनिट ब्लड के अंदर 330 ml blood होता है। अब यदि कोई लेडी हर महीने आधा यूनिट ब्लड लॉस कर रही है, that means कि आप समझेंगे कि वो अगले 3 महीने के अंदर 1.5 यूनिट ब्लड का उसके लॉस हो जाएगा। और यदि आपने ये सुना होगा कि एक बार यदि आपने ब्लड डोनेशन किया, यानी कि एक यूनिट ब्लड डोनेशन के बाद 3 महीने का गैप दिया जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी उतना ही ब्लड बना पाती है, यानी कि 3 महीने लग जाते हैं एक यूनिट ब्लड का रिकवरी करने के लिए, यानी कि एक महीने में आप 100 ml to 120 ml तक ही ब्लड बना पाती है। अब जितना ब्लड बन रहा है उतना तो लॉस कर रही है, तो ऑटोमेटिकली बच्ची का हीमोग्लोबिन नेगेटिव में चला जाता है। इसलिए हमें हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस बढ़ाना पड़ेगा और उसके सिंथेसिस बढ़ाने के लिए जो हमें रॉ मटेरियल चाहिए उसमें सबसे पहला आता है iron. Iron से खून की कमी पूरी की जा सकती है। अब iron आप कैसे कैसे दे सकती हैं? सबसे सिंपलेस्ट वे कि रोज़ की रोज़ एक iron की टेबलेट आप उसे दे दीजिए। 100 मिलीग्राम की गोली आती है, इसमें 30 टू 40 मिलीग्राम एब्जॉर्ब हो जाता है, जो कि बच्चे का हीमोग्लोबिन बनाने के लिए सफिशिएंट होता है। लेकिन यदि ब्लड लॉस ज़्यादा हो रहा है तो हमें ये गोली दिन में 2 से 3 बार भी देनी पड़ सकती है। गोली के साथ ही साथ यदि ब्लड लॉस ज़्यादा होता है तो इंजेक्शन भी लगाया जाता है, जो सिंगल टाइम इंजेक्शन होता है, iron का इंजेक्शन लग जाता है, इसमें 500 मिलीग्राम iron होता है और ये महीने में 2 से 3 बार लगाया जा सकता है। बच्चे का इसमें पहले टेस्ट किया जाता है और उसके बाद ही इंजेक्शन लगाया जाता है।
इससे कभी भी खून की कमी नहीं हो पाएगी। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस नहीं हो रहा तो इंजेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो आप डाइट में इम्प्रूवमेंट करके भी ब्लड बढ़ा सकते हैं। तो जो खाने में आप चीज़ें ऐड कर सकते हैं वो होती है हरी पत्तेदार सब्जियां, जैसे कि पालक है, बथुआ है, मेथी है, इन सब चीज़ों में काफ़ी अच्छी मात्रा में iron होता है। यदि सर्दियां हैं तो आप गुड़ यूज़ कर सकती हैं, गुड़ में भी iron होता है। मूंगफली यूज़ कर सकती हैं, मूंगफली में प्रोटीन भी होता है, फैट भी होता है और iron भी होता है। तो गुड़ और मूंगफली के तिल जो पट गजक आती है वो भी आप खिला सकती हैं बच्ची को, जिससे कि उसको प्रोटीन भी मिल जाता है साथ के साथ और iron भी मिल जाता है। इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट्स आप ऐड कर सकती हैं, जैसे कि बादाम है, काजू है, किशमिश है, खजूर है, अखरोट है, ये आप थोड़े थोड़े उसको स्कूल के लिए भी दे के भेज सकती हैं, जिससे कि स्कूल में भी चलते फिरते वो खाती रहे तो उसको कमज़ोरी महसूस नहीं होगी। इसके साथ ही साथ उसे सुबह और शाम दूध ज़रूर पिला दीजिए और दूध में प्रोटीन पाउडर ऐड करके दे सकती हैं, क्योंकि हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में iron के साथ साथ हमें प्रोटीन की भी रिक्वायरमेंट होती है। इसके साथ ही साथ कुछ जिंक की रिक्वायरमेंट भी होती है, तो जिंक हमें हरी सब्जियों से मिल पाता है और इसके अलावा फ्रूट से भी मिल पाता है। आप अपनी बच्चे की डाइट में रोज़ एक फल ऐड कर देंगी तो काफ़ी मात्रा में आपको विटामिन सी भी मिल सकता है, विटामिन बी ट्वेल्व मिल सकता है और vitamin A, B, C, D, E सारे मिल सकते हैं। लेकिन आपको मिक्स एंड मैच करके रोज़ अलग अलग फ्रूट्स देने पड़ेंगे। वी कैन नॉट से कि वे आज एप्पल देना है, कल अनार देना है, जैसा अवेलेबिलिटी हो वैसा आप दे दीजिए, लेकिन एक फल आप रोज़ दे दीजिए, एक मुट्ठी ड्राई फ्रूट आप दे दीजिए, सुबह शाम दूध पिला दीजिए और हरी सब्जियां ऐड कर दीजिए। बट आजकल के बच्चे हरी सब्जियां काफ़ी कम मात्रा में खाते हैं, that is the biggest challenge to us. इसलिए फिर हमें iron की टेबलेट की तरफ सोचना पड़ता है ताकि उसके iron की कमी को पूरा किया जा सके। विटामिन सी की भी रिक्वायरमेंट होती है, उसके लिए आप खट्टे फल ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मौसमी है, नारंगी है, अमरूद है और आंवला है। इन सब चीज़ों में विटामिन सी काफ़ी मात्रा में होता है, जिससे कि, कि हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस अच्छा होता है और iron का एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है। तो यदि आप दाल में अगर नींबू डाल के खिलाती हैं तो डेफिनेटली उसका बेनिफिट होगा उसे। इसके अलावा दाल का सूप बना के आप दे सकती हैं। इसके अलावा आप मटर दे सकते हैं, इसमें विटामिन बी ट्वेल्व होता है। मटर के अलावा जितने भी चना होता है इन सब में प्रोटीन भी होता है और राइबोफ्लेविन भी होता है, तो ये काफ़ी मात्रा में फ़ायदेमंद होते हैं। तो जनरली अगर आप एक मोटे तौर पे समझें तो मिक्स एंड मैच करके यदि आप रोज़ डेली फ्रूट्स हैं, जूस हैं, सूप हैं और हरी सब्जियां देती हैं और दूध पिला देती हैं और दिन में दही खिला देती हैं, तो एक तरीके से पूरा पैकअप हो जाता है, यानी कि सारी ज़रूरी चीज़ें एक साथ मिल जाती हैं। और उसका एक रेगुलर इंटरवल पर आप हीमोग्लोबिन चेक करवा लीजिए कि कहीं कोई ज़्यादा ड्रॉप तो नहीं हो रहा है। यदि ज़्यादा ड्रॉप हो रहा है तो डॉक्टर का कंसल्ट ज़रूर कर लीजिए। डॉक्टर से बात करके आप उसे iron की गोली और इंजेक्शन लगवा सकती हैं, जिससे कि उसे कमज़ोरी महसूस नहीं होगी और वो अपने पीरियड्स में हो रही खून की कमी को पूरा कर पाएंगी और अपनी खेल कूद की सारी एक्टिविटीज़ अच्छे से कर पाएंगी। इससे रिलेटेड यदि और कोई सवाल है आपके तो मैं कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।